Friends, welcome to my choice kitchen. आज जो मौसम है बहुत ही खतरनाक हो रखा है। सुबह से हो रखी है धुंध, देखिए कितनी धुंध हो रखी है। तो ऐसे में मैंने सोचा क्यों ना मैं बनाऊं आज गर्मा गर्म ब्रेड पकोड़े, जो कि हमारे पंजाब में बनते हैं एक अलग तरीके से। तो आइए इस पकोड़े को हम बनाते हैं बिल्कुल अलग तरीके से, शायद ही आप लोगों ने कभी ट्राई किया होगा। तो ये देखिए कितने बढ़िया और टेम्पटिंग से ये पकोड़े लग रहे हैं और बनाना बहुत ही आसान है, खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। एक बार इन्हें ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने ले लिया है एक बाउल और इसके अंदर मैंने डाल दिया है बेसन, और बेसन के अंदर हम डालेंगे कुछ फ्लेवरफुल मसाले। तो सबसे पहले जाएगा सॉल्ट टू टेस्ट, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और बहुत ही थोड़ा सा हल्दी पाउडर कलर के लिए, और साथ ही डालेंगे धनिया पाउडर। और धनिया पाउडर के साथ साथ हम इसके अंदर डालेंगे चिली फ्लेक्स और मिक्स हर्ब। बेसिकली जो पंजाब में बनाए जाते हैं वो चिली फ्लेक और मिक्स हर्ब नहीं डालते हैं, बट मैंने इसको थोड़ा सा डिफरेंट वे दिया है कोटिंग के लिए। बाकी अंदर से सेम इस तरीके से ही बनाए हैं। तो बस इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसके अंदर थोड़ा सा डाल देंगे पानी और थोड़ा थोड़ा करके इसका एक घोल बना लेंगे। तो घोल हमें ज़्यादा पतला भी नहीं करना है और ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है, बस इतना करना है कि हमारी ब्रेड पे अच्छे से इसकी कोटिंग हो जाए। ये जो पकोड़े हैं बहुत ही टेस्टी लगते हैं। पर्सनली मुझे तो ये पसंद है बहुत ज़्यादा। पंजाब में कोई भी शादी हो या कोई भी ओकेशन हो तो ये पकोड़े ज़रूर बनाए जाते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने घोल तैयार कर लिया और इसको रख देंगे साइड। और यहाँ पर देखिए मेरे पास है इमली की खट्टी मीठी चटनी। अगर आपके पास चटनी ना हो तो आप टमाटो केचप भी इसके अंदर लगा सकते हैं। तो एक स्लाइस पे मैं इस तरीके से इस पे चटनी लगा दूंगी और एक और स्लाइस लेंगे हम, उसके ऊपर मैं लगाऊंगी तीखी वाली चटनी, हरी मिर्च और धनिए और लहसुन की। ये देखिए हरी वाली चटनी, इसके अंदर मैंने दही को मिक्स किया हुआ है, इससे इस चटनी का जो टेस्ट है बहुत ही बढ़िया आता है। तो अपनी आगे आने वाली वीडियो में मैं इसको शेयर करूंगी आप लोगों से। बहुत ही टेस्टी लगती है, बिल्कुल होटल की तरह ये चटनी हमारी बनके तैयार होती है, जैसे होटल में मिलती है ना, रेस्टोरेंट वगैरह में अनियन और उसके ऊपर सलाद के ऊपर डाल के देते हैं वो। तो यहाँ पर देखिए बातों ही बातों में मैंने चटनी लगा ली है दोनों। अब हमने एक ब्रेड रख दी है अपनी रेड वाली की और एक रख दी है इस तरीके से हमने कवर करके। तो तीन ब्रेड हम इस तरीके से लगा देंगे और बस अब इसको कट कर लेंगे। आप इसको चाहे छोटा बड़ा किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। आप यहाँ पर मैं इसको छोटे स्क्वायर पीसेस में कट कर रही हूँ, जैसे कि ये बनाए जाते हैं उसी शेप में मैं इन्हें कट कर रही हूँ। आप चाहें तो इसको ट्रायंगुलर भी कट कर सकते हैं या इस तरीके से हाफ भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से देखिए कट कर दिया है और एक बार और हम इसको कट कर लेंगे।
तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको एक बार और कट कर लिया है। इसी तरीके से अपनी सारी ब्रेड को हम कट करके तैयार कर लेंगे और उसके बाद हमारा आगे का प्रोसेस करते हैं हम। तो यहाँ पर सारी ब्रेड को मैंने कट कर लिया है इसी तरीके से। अब चलते हैं हम गैस की तरफ। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया है और जैसे ही हमारा तेल गरम होता है हम इसके पकोड़े अपने तल लेंगे। तो फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है, मीडियम फ्लेम पे हम इसे कुक करेंगे, नहीं तो क्या होता है बेसन जो है कच्चा रह जाएगा। तो यहाँ पर तेल हमारा गर्म हो गया है। अब जो अपने पकोड़े हैं एक एक करके हम बेसन में डिप करेंगे और डायरेक्टली डालते जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने बेसन में इसको कोट कर दिया है और डायरेक्टली बस इसको डाले जा रही हूँ इस तरीके से। और फ्लेम मैंने मीडियम ही रखा हुआ है और मीडियम फ्लेम पे हम इसे कंटिन्यूसली फ्राई होने तक कुक करेंगे। एक बार जब ये ऊपर नीचे से फ्राई हो जाएंगे तो पलट के हम दूसरी साइड से भी इसको फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए सारे ब्रेड के पीसेस मैंने डाल दिए हैं। इस तरीके से तेल अपना जो है स्प्रिंकल इस पे कर देंगे हम, ताकि ऊपर से भी इसकी कोटिंग जो है सेट हो जाए। और बस इसको अब पलट देंगे और दूसरी साइड से भी सेक लेंगे। तो ये देखिए जैसे ये नीचे से कुक हुए अपने आप ही ये फ्लूट होने लग गए हैं देखिए। तो बस दूसरी साइड से भी हम इसको फ्राई कर लेंगे। और दोनों साइड से देखिए मैंने इसको अलट पलट के फ्राई कर लिया है। कितना बढ़िया कलर इसका आ गया है। और बस इसको अब हम गरम-गरम सर्व करेंगे। आप इसको चटनी के साथ या फिर चाय के साथ या फिर बिना चाय और चटनी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, क्योंकि हमने इसके अंदर ऑलरेडी चटनी डाली है। तो बहुत ही टेस्टी और फ्लेवरफुल पकोड़े ये बनके तैयार होते हैं। तो ये देखिए दोनों साइड से हमारे जो पकोड़े हैं अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब मैं निकाल के दिखाती हूँ आपको कि जो हमने इसके अंदर चटनी लगाई थी कितना बढ़िया उसका टेक्सचर आया है और खाने में तो बहुत ही लाजवाब लगते हैं। एक बार इसे ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो मैं आपको दिखाती हूँ तोड़ के भी। ये देखिए कितना बढ़िया इसका टेक्सचर आया है। तो बस रेडी है हमारे बहुत ही टेस्टी और टेम्पटिंग से ब्रेड के पकोड़े। तो ज़रूर बनाइएगा और कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपके यहाँ पे भी बारिश हो रही है क्या। और रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। घर पे रहिए, स्वस्थ रहिए, अपनों के साथ रहिए और मेरी वीडियोस को एंजॉय करते रहिए। Thank you, thanks for watching.